आप सभी साथियों का इस वीडियो में एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के लिए एक खुशखबरी है और ये खुशखबरी आपके महंगाई भत्ते में वृद्धि को लेकर है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की वृद्धि को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। इस तरह से केंद्रीय कर्मियों के महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की वृद्धि होगी और ये वृद्धि होने के बाद अब उनका महंगाई भत्ता इकतीस प्रतिशत हो जाने वाला है। और आप जानते हैं कि जब केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में वृद्धि होती है तो राज्य सरकार के कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में भी ये वृद्धि कर दी जाती है और ये महंगाई भत्ता जुलाई से देय होगा, यानी एक जुलाई से सभी को देय होगा। तो ऐसे में दोस्तों आइए सबसे पहले इस समाचार को देख लेते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं कि आपके इस बढ़े हुए महंगाई भत्ते पे कितना वेतन बढ़ जाएगा। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दिवाली पर केंद्रीय कर्मियों को केंद्र सरकार का तोहफा, महंगाई भत्ता में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी, इकतीस फीसदी हुआ DA. दिवाली से पहले केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार ने खुशखबरी दे दी है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनरों के महंगाई भत्ते में तीन फीसदी बढ़ोतरी को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं DA में तीन फीसदी की बढ़ोतरी, अब अट्ठाईस फीसदी से बढ़कर इकतीस फीसदी हुआ DA. केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों को खुशखबरी। तो दोस्तों इस तरह से नई दिल्ली से न्यूज़ लगी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे दिवाली से पहले केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार ने खुशखबरी दे दी है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनरों के महंगाई भत्ते में तीन फीसदी बढ़ोतरी को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। सूत्रों ने बताया था कि आज केंद्रीय कैबिनेट केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनरों को दिए जाने वाले महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी को लेकर चर्चा करने वाला था। इसके बाद बढ़ोतरी के पक्ष में फैसला लिए जाने की खबरें आ रही हैं। इसकी आधिकारिक जानकारी प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने दी। तो दोस्तों इस प्रकार से अनुराग ठाकुर जी ने यह बताया है कि तीन प्रतिशत की वृद्धि को मंजूरी मिल चुकी है। और ऐसे में अब आइए आपके वेतन के बारे में बात करते हैं। अब आइए दोस्तों हम आपके महंगाई भत्ते की बात करते हैं। आपको बता दें कि वर्ष में दो बार आपको महंगाई भत्ता दिया जाता है, पहला तो जनवरी माह में और जो दूसरा महंगाई भत्ता दिया जाता है वो जुलाई माह में। तो इस तरह से दो बार आपके महंगाई भत्ते में वृद्धि होती है। अब ऐसे में दोस्तों हम आपको बता दें कोरोना काल से पहले आपको सत्रह परसेंट आपको महंगाई भत्ता दिया जा रहा था और इसके बाद डेढ़ वर्षों तक आपका DA फ्रीज कर दिया गया और इस डेढ़ वर्षों में तीन बार DA बढ़ा। इसमें जनवरी 2020 में चार प्रतिशत बढ़ा था, जुलाई 2020 में आपको तीन परसेंट दिया गया और पुनः जनवरी 2021 में चार प्रतिशत की वृद्धि हुई। ये टोटल मिलके बनता है ग्यारह परसेंट। और हाल ही के दिनों में आपको ये ग्यारह परसेंट सत्रह परसेंट के साथ ऐड किया गया है और वर्तमान में आपका वेतन अट्ठाईस प्रतिशत महंगाई भत्ते के साथ दिया जा रहा है। ये आप वर्तमान में अपने वेतन के साथ पा रहे हैं। ऐसे में दोस्तों यहाँ पे तीन प्रतिशत की वृद्धि और हुई है। तो हमने आपको बताया कि वर्ष में दो बार महंगाई भत्ता बढ़ता है, एक जनवरी में और एक जुलाई में। तो जनवरी में ये जो चार परसेंट बढ़ा था वो आपको अब दिया जा रहा है, इसमें जुड़ा हुआ है अट्ठाईस परसेंट में। अब ये जुलाई की बारी है, जुलाई में आपको महंगाई भत्ता अभी तक नहीं दिया गया है, तो यही जुलाई वाला महंगाई भत्ता ये तीन प्रतिशत की वृद्धि इसमें की गई है। तो अब ये अट्ठाईस में तीन प्रतिशत अगर ऐड कर दिया जाएगा तो ये टोटल वृद्धि आपकी हो जाएगी वो इकतीस प्रतिशत की हो जाएगी।
तो इस प्रकार से दोस्तों आपका टोटल महंगाई भत्ता इकतीस प्रतिशत बनता है। अब दोस्तों आपके मन में सवाल ये आ रहा होगा कि हमारा महंगाई भत्ता कितना हुआ, हमारे वेतन में कितनी वृद्धि होगी, तो आइए इसे भी देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए आपका मूल वेतन जितना भी है, मान लीजिए यहाँ पे बयालीस हज़ार किसी का मूल वेतन है, एक उदाहरण स्वरूप लेते हैं, तो बयालीस हज़ार में तीन का गुणा करिए और उसमें सौ का भाग लगा दीजिए। जीरो से जीरो एक कट हो गया और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन शून्य शून्य, तीन दूनी छः और तीन चौक बारह, इस तरह से बारह सौ साठ रुपये की वृद्धि होगी। तो इस तरह से बयालीस हज़ार मूल वेतन वाले व्यक्ति के बारह सौ साठ रुपये की वृद्धि होगी। और आपका मूल वेतन जितना है यहाँ पे उसको लिखिए, उसमें तीन का गुणा करिए और उसमें सौ का भाग लगा दीजिए अपने मोबाइल के कैलकुलेटर में, जितना आएगा उतना ही आपके वेतन में वृद्धि हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।